इक्कीस के अनुसार, है ना? क्योंकि जिन्होंने यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी 2021 का फॉर्म भरा था और जिन्होंने अच्छे खासे मार्क्स इसमें प्राप्त किए थे, उन सब के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। बड़ी खुशखबरी क्या है कि आप लोग सब पिछले एक महीने से, क्योंकि नोटिफिकेशन इसका पिछले ही महीने आ गया था, तो पिछले कुछ समय से आप लोग इंतजार कर रहे थे, सर वन रक्षक जो दरोगा है, है ना, जो वन दरोगा है आपका, फॉरेस्ट एसआई जो आपका बनेगा, तो वन दरोगा भर्ती का फॉर्म कब से शुरू होगा? तो आप लोगों के लिए बता दूं, सबसे बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए कि उत्तर प्रदेश में जो वन दरोगा की, की भर्ती थी उसके फॉर्म भरे जाने की शुरुआत हो चुकी है। फॉर्म भरे जाने की शुरुआत उसकी हो चुकी है, इस बात को आप सभी साथी याद रखेंगे, ठीक है। मैं आप लोगों को बता देता हूं, जैसे कि जो फॉर्म की डेट थी, आप सब याद रखिएगा कि फॉर्म की डेट भैया 17 अक्टूबर, मतलब आज से ही आपके फॉर्म भरे जाने की जो लिंक था वो एक्टिवेट हो गया है। आप सभी साथी एक एक चीज पर मैं फोकस करूंगा यहां पर कि कौन इस फॉर्म को भर सकता है, एक एक जानकारी, और एग्जामपुर आपकी कैसे मदद करेगा, सिलेबस क्या होगा, इस पर भी मैं बात करूंगा, परेशान मत होइएगा, ठीक है। तो 17 अक्टूबर है आज और 17 अक्टूबर से इसकी शुरुआत हो चुकी है। आप इस फॉर्म को 6 नवंबर 2022 तक भर पाएंगे, तो भैया भरना शुरू कर दीजिए। कौन भर सकता है इसके ऊपर सबसे पहले हम लोग बात करते हैं। आप सब जानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी इस परीक्षा का आयोजन करवा रही है, तो इसका मतलब वही भर सकते हैं जिन्होंने UP triple S C, UP triple S C PET का फॉर्म पिछले साल भरा था। यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी जिन्होंने दिया था 2021 का, वही इस फॉर्म को भर सकते हैं। पहली बात, जिन्होंने यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी पिछली बार दिया था वही इस फॉर्म को भर सकते हैं, उन्हीं के काम की चीज है। अब इसमें सर पद कितने हैं, तो बेटा पद है इसमें 701, मतलब एसआई की वैकेंसी है और ये पद अच्छे खासे माने जाते हैं, क्योंकि जब आप यूपी पीसीएस की बात करते हो, जब आप आरओ एआरओ की बात करते हो, है ना, तो आरओ एआरओ में 200, 250, 300 पद होते हैं, उसमें से लगभग 2500 बच्चे तो हमारे पास पढ़ रहे हैं। वहां कंपटीशन और बहुत ज्यादा होती है, यहां पर उतनी कंपटीशन नहीं होती जितनी आप लोग सोचते हो कि सर इसमें 700 ही पद है। मैं आपको बताता हूं कि 700 पद कैसे बहुत ज्यादा है, तो आप लोग समझिएगा कि ये 700 पद हैं जिसमें महिलाओं के लिए भी हैं, पुरुषों के लिए भी हैं, इस बात को आप याद रखिएगा। अब इसमें अगर मैं बात करूं तो अनरिजर्व जो पदों की संख्या अर्थात जो जिन पर कोई भी फॉर्म भर सकता है वो 288 है। ओबीसी के लिए यहां पर 103 है, एससी के लिए यहां पर 160 पद हैं और एसटी के लिए भी 20 पद हैं, इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। बाकी ईडब्ल्यूएस के भी यहां पर 700 में 10% तो आपके 70 परसेंट, 70 हो जाते हैं, तो इसको आप याद रखेंगे, ठीक है, 70 हो जाते हैं। ओबीसी के एक पद हैं, इस बात को याद रखेंगे, 107, 103 नहीं बल्कि एक पद हैं।
सर देव ग्रीन प्लीज एक डाउट क्लियर कर दीजिए, पैट दिया था तब ग्रेजुएशन नहीं हुआ था, पर अब हो गया है, मैं क्या फिल कर सकता हूँ? मैंने जब पैट दिया था तब नहीं, तो नहीं भर सकते शायद, हाँ, क्योंकि पैट में आपकी ट्वेल्थ की ही वो रही होगी। लेकिन आपसे अगर क्वालिफिकेशन उन्होंने ट्वेल्थ नहीं, ग्रेजुएशन आपने नहीं भरा था क्या उसमें? नहीं हुआ ही नहीं होगा तब तो भरा नहीं होगा आपने। आ, मुश्किल है थोड़ा सा इसको भरना, क्योंकि प्रीलिम जब आपने पीईटी दिया था तब आप ग्रेजुएट नहीं थे, मतलब उन वैकेंसीज के लिए आप क्वालिफाई नहीं थे। आ, एक बार ना मुझे इस पर थोड़ा सा रिसर्च करने दीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि मैं गलत जानकारी आपको नहीं देना चाहूँगा। भले मैं थोड़ा सा इस पर मेहनत करके, और आप चिंता मत करिए, देव ग्रीन फूड एग्रो आपको कुछ ना कुछ मैं ईमेल वगैरह दे के जाऊंगा यहाँ पे ऑफिशियल हमारी, उस पर आप मेल कर देंगे तो मैं आपको इसकी जानकारी दे दूंगा, ठीक है। तो आप हाँ, तो ईडब्ल्यूएस क्या हो जाएगा सत्तर, क्योंकि ये जो ऐसी जानकारी जो आप मांग रहे हैं वो किसी नोटिफिकेशन वगैरह में नहीं थी, तो मैं थोड़ा सा इस पर रिसर्च कर लूं तभी आपको दूंगा, ठीक है। आपका क्या हो जाएगा ईडब्ल्यूएस की एक सौ सत्तर, महिला की इसमें एक सौ चालीस पोस्ट हैं। जो स्वतंत्रता सेनानी होते हैं ना, उनके जो मतलब उनके जो परिवार के लोग होते हैं, जैसे जो आपके डिपेंडेंट होते हैं फ्रीडम फाइटर्स पर, है ना, डीएफएफ जिस ग्रुप को हम लोग बोलते हैं, तो उनके भी यहाँ पर चौदह पद हैं और कुशल खिलाड़ियों के भी यहाँ पर चौदह पद हैं, मतलब पांच पांच परसेंट इनको भी यहाँ जगह रखी गई है, है ना। हैंडीकैप्ड भर सकते हैं, हैंडीकैप्ड की तो कोई समस्या ही नहीं है बेटा, भर सकते हैं वो तो, उनको तो अलग से भी रिजर्वेशन मिल जाता है, तो हैंडीकैप्ड तो भर सकते हैं। इस पूरे दो सौ अट्ठासी पद तो सबके लिए होते हैं, किसी भी कैटेगरी से आप आते हैं इस फॉर्म को भर पाएंगे। आगे बढ़ता हूं मैं। अब सर क्वालिफिकेशन क्या होगी? तो बेटा क्वालिफिकेशन थोड़ी सी अलग है और इसीलिए ये कंपटीशन बहुत आसान है। देखो क्वालिफिकेशन पहले तो आयु आपकी इक्कीस से चालीस वर्ष के बीच है, तो भर दीजिए आज ही, और मुझे लग रहा है सब इक्कीस से चालीस के बीच में ही होंगे। S C S T OBC को पांच वर्ष की छूट मिलती है, वो सब आप जानते हैं, मतलब पैंतालीस साल तक अगर S C S T OBC है तो वो फॉर्म भर सकते हैं। शैक्षिक योग्यता स्नातक, और स्नातक में है ना, यहां पे कुछ स्पेशल क्वालिफिकेशन है। स्नातक अगर आपने गणित, भौतिकी, रसायन, वनस्पति विज्ञान या जंतु विज्ञान या वानिकी या भूगर्भ, कृषि या सांख्यिकी या पर्यावरण विज्ञान, मतलब ये कुल मिलाकर दस विषय हैं। कितने विषय हैं? ये कुल मिलाकर दस विषय हैं। अगर इन दस में से आपके पास ग्रेजुएशन में दो विषय रहे हैं, है ना, जैसे आपने बीएससी करी होगी तो हो सकता है वहां पे आपने केमिस्ट्री और फिजिक्स पढ़ा हो, या मैथ और केमिस्ट्री पढ़ी हो, या मैथ या फिजिक्स पढ़ा हो, आपने अगर पढ़ा है, या फिर आपने हो सकता है जंतु विज्ञान पढ़ लिया हो, या फिर वनस्पति वनस्पति विज्ञान या फिर वनस्पति वनस्पति विज्ञान मतलब जूलॉजी बॉटनी ऐसे टाइप पढ़े हो, या फिर आपने पर्यावरण विज्ञान, मतलब इन दस में से सिर्फ दो विषय अगर आपके ग्रेजुएशन में रहे हैं दस में से कोई भी दो विषय अगर आपके ग्रेजुएशन में रहे हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब आप देख रहे हैं, यहाँ से बीकॉम वाले बाहर हो गए, यहाँ से बीसीए वाले बाहर हो गए, यहाँ से बीए वाले लाखों की संख्या में बाहर हो गए, तो कट ऑफ अपने आप कहाँ जाएगी, नीचे जाएगी, है ना। बीसीए, बीकॉम, बीबीए, बीए ये सब बाहर हो गए, यहाँ से ट्वेल्थ वाले भी बाहर हो गए क्योंकि स्नातक किए, तो कट ऑफ कहाँ जाएगी, कंपटीशन अपने आप लाखों की संख्या में कम हो गई। तो आपके पास ये बढ़िया मौका है, अगर आप ग्रेजुएट हैं वो भी इन सब्जेक्ट से, अगर इनसे नहीं है तो अगर आपने बीटेक किया है, क्या सुनहरा मौका है बीटेक वाले बच्चों के लिए। बीटेक का कोई सब्जेक्ट नहीं मांगा, अगर सिर्फ बीटेक है, चाहे कोई किसी भी ब्रांच से हो, कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी ब्रांच से, दुनिया की किसी भी ब्रांच से आप बीटेक हैं तब आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। बढ़िया खुश खुशखबरी की बात है, मतलब इसमें आर्ट वाले बच्चे बेचारे छट गए, सारे बच्चे छट गए आर्ट वाले, अरे बस अब बीएससी और बीटेक वाले। इसके बाद या फिर ग्रेजुएशन आपकी एनिमल हस्बेंड्री में है या वेटरनरी में है, पशु विज्ञान वगैरह में है, पशुपालन में है, है ना, तो आप पशु विज्ञान में अगर स्नातक हैं, बीएससी एग्रीकल्चर में आपके पास पशु विज्ञान आदि सब्जेक्ट रहते हैं, अगर ऐसा कुछ है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो फिर से सुनिए, अगर आप बीएससी हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, अगर आप बीटेक हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, अगर आप बीए हैं तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते, अगर आप बीबीए हैं तो भी आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते क्योंकि बीबीए में ये सब्जेक्ट नहीं होते। अगर आप बीसीए हैं तो भी इस फॉर्म को नहीं भर सकते, बीकॉम है तो भी नहीं भर सकते। आप ऐसे समझ लीजिए कि अगर आपके पास ग्रेजुएशन में इनमें से कोई दो विषय रहे हैं तो आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो कंपटीशन बहुत कम हो जाती है, आप आसानी से दरोगा बन जाओगे, ये सच बता रहा हूं मैं, आसानी से दरोगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे आपके प्रतिद्वंदी बाहर हो गए इस क्वालिफिकेशन को रखते ही। चलेगा, यहां तक मैं आप लोगों को बता चुका, इन दस में से कोई दो विषय आपके पास होने चाहिए ग्रेजुएशन में, या फिर आप बीटेक होने चाहिए, या फिर बीटेक नहीं है तो पशु विज्ञान में स्नातक अगर है तो बहुत बढ़िया बात है, आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। सर पीईटी नहीं है तो मैं, पीईटी नहीं है तो नहीं भर सकते, फिर आपके लिए नहीं है तो आप इसको नहीं सुनेंगे बेटा, ठीक है। पीईटी नहीं है तो नहीं भर सकते, अगर बीए है तो भी नहीं भर सकते, एमए है तो भी नहीं भर सकते, ठीक है। चलिए आगा, है ना, तो अब आगे आ जाते हैं हम लोग। अब हम फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करते हैं कि देखो कौन भर पाएगा। देखो यहाँ पे हाइट की भी कोई समस्या नहीं है, मुझे लग रहा है कम से कम हाइट कितनी भी होगी तो एक से लड़कों की ज्यादा होगी, तो यहाँ लड़कों की एक हाइट है और लड़कियों की भी 150 हाइट रखी गई है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, है ना। और लड़कों का जो सीना है वो चौरासी सेंटीमीटर है, फुला के पांच सेंटीमीटर ऐड होगा। लड़कियों का मतलब यहाँ पे कुछ इस तरीके की नहीं, नहीं होता है, सिर्फ लड़कों का ही, बॉयज का ही होता है, तो इस बात को आप लोग याद रखिएगा।
चलेगा, अब यहाँ तक आप, अब पुरुष क्या है, पुरुष अब इसमें दौड़ है इसके साथ साथ, पुरुष 25 किलोमीटर 4 घंटे में, वजन नहीं लेना आपको, जबकि फॉरेस्ट गार्ड में वजन लेकर चलना पड़ता है, यहाँ पर कोई वजन नहीं लेना, इस बात को याद रखेंगे। जबकि महिला है तो 14 किलोमीटर 4 आवर में आपको चलना पड़ेगा, क्योंकि फॉरेस्ट ऐसा ही बन रहे हैं, कोई छोटा मोटा पद नहीं है, जंगल के राजा बनेंगे आप। एक तो जंगल का राजा शेर होता है और दूसरे जंगल के राजा आप होंगे, क्योंकि आपके अंडर जंगल में तमाम फॉरेस्ट गार्ड जो होते हैं, कांस्टेबल लेवल के अधिकारी, वो काम करेंगे। तो आपका कम से कम ये फिजिकल स्टैंडर्ड तो होना ही चाहिए। तो आप एक बड़े से क्षेत्र के इंस्पेक्टर बन जाएंगे, सब इंस्पेक्टर बन जाएंगे, इस बात को आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ता हूं, परेशान मत होइए, ठीक है। हाइट लड़के हैं अगर तो एक और बालिका हैं, गर्ल्स हैं तो 150 हाइट आपको चाहिए। छाती आपका सीना चौरासी नॉर्मल है, बहुत ज्यादा ज्यादा नहीं है, इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। अब क्या होगा कि पीईटी के स्कोर के आधार पर ही आपका रहेगा ये, है ना, फॉर्म भरना होगा, उसके बाद इसकी आपकी लिखित परीक्षा होगी। लिखित परीक्षा का सिलेबस किस प्रकार का रहेगा इस पर भी चर्चा करेंगे। पीईटी के स्कोर के आधार पर श्रेणीवार 15 गुना अभ्यर्थियों को रखा जाएगा, मतलब 701 पद हैं, है ना, 701 पद है। मैं बताता हूं, अभी कुछ बच्चों को लग रहा है सर कट ऑफ बहुत ज्यादा जाएगी। 701 पद हैं, 15 गुना इसमें रखा जाएगा। 15 गुना का मतलब लगभग 30 गुना हो जाता है। क्यों? क्योंकि लेखपाल में आपने देखा 15 गुना 30, इसमें होता क्या है कि जिन बच्चों के मार्क्स बराबर हैं उनको एक ही काउंट किया जाता है, ज्यादा काउंट नहीं किया जाता, एक ही। तो 15 गुना के एवरेज में लगभग लगभग 25 से 30 गुना बच्चे आ जाते हैं। फिर मैं वही बात दोहराऊंगा कि 15 गुना नहीं होता एग्जैक्ट, ये 28-30 गुना होता है, क्योंकि जिन बच्चों के मार्क्स बराबर होते हैं उनको बराबर काउंट किया जाता है, एक पोजीशन पर ही काउंट किया जाता है, अलग-अलग नहीं। तो ये बढ़ के लगभग 25 से 30 गुना, 30 गुना हो जाते हैं बच्चे। जैसे 8000 पदों के बदले में लेखपाल के 2,40,000, तो 8000 के बदले तो कितना 15 गुना कितना होना चाहिए, 1,20,000 होना चाहिए, लेकिन थे कितने, 2,47,000, तो ये 30 गुने से भी ज्यादा था। तो ये लगभग यहां पर जो पद होंगे आपके वो ऐसे हो जाएंगे बाईस हजार के आसपास, मतलब बाईस हजार को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। अब आप कहोगे कि सर सिर्फ बाईस हजार तो कट ऑफ बहुत ज्यादा जाएगी, बिल्कुल भी नहीं जाएगी, क्योंकि मैं सच बता रहा हूं आप लोगों को, क्योंकि इसमें से बीए वाले बच्चे गायब हैं, तो जिन्होंने पीईटी बीए वाले हैं वो तो अपने आप निकल जाएंगे इसमें से, जिनके नंबर बहुत सारे हो रखे होंगे। इसमें से आप लोग याद रखिएगा बीकॉम वाले बच्चे गायब हैं, ठीक है, इसमें से।